अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल डिजिटल मैथ्स क्लास को और लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में Chapter5 Continuity and Differentiability में Exercise5.1 को कंटिन्यू रखते हुए आज हम वैसे सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 19 को डिस्कस करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 16 हमने कल डिस्कस किया था और उससे सॉरी क्वेश्चन नंबर 14 को डिस्कस किया था कल, और क्वेश्चन नंबर 15 हमने उससे एक दिन पहले डिस्कस किया था, और क्वेश्चन नंबर 16, 14, 15 की ही तरह है, तो वो आप खुद कर सकते हैं, आपने कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो उसे कर लीजिएगा, और कोई दिक्कत होती है तो पूछ लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 19 को डिस्कस करेंगे। अब इसके बाद 17 और 18 है, 17 और 18 को बाद में डिस्कस करेंगे। पहले क्वेश्चन नंबर 19 को इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि इस पर थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, इसे थोड़ा हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और क्वेश्चन नंबर 19 को करने से पहले सबसे पहले तो समझ लेते हैं कि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या होता है, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 19 में इसकी जरूरत पड़ेगी। ठीक है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हिंदी में कहते हैं महत्तम पूर्णांक फलन। इंटीजर मीन्स होता है पूर्णांक। ठीक है, वैसे पढ़ा हुआ है आपने इलेवंथ क्लास में पढ़ा हुआ है, लेकिन हो सकता है कि आप में से कुछ बच्चे से भूल गए हो। ठीक है, तो समझ लेते हैं कि होता है क्या है महत्तम पूर्णांक फलन। सपोज को फंक्शन है y equal to f of x, तो जो महत्तम पूर्णांक फलन होता है उसको इस तरीके से ये बड़े ब्रैकेट के अंदर, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखा जाता है। ठीक है, ये इसका सिंबल है square bracket greatest integer function का, और इसका मतलब होता है, जैसे नाम से ही है, ग्रेटेस्ट इंटीजर, महत्तम पूर्णांक, ग्रेटेस्ट इंटीजर महत्तम पूर्णांक। कौन, कौन सा महत्तम, कौन सा greatest? Less than, greatest integer less than x से छोटा। ठीक है, यहाँ पर कोई भी जो संख्या होगी, कोई भी जो रियल नंबर होगा, उस रियल नंबर से, उस वास्तविक संख्या से छोटा जो पूर्णांक होगा, उससे छोटा जो सबसे बड़ा पूर्णांक होगा, इससे छोटा सबसे बड़ा पूर्णांक, इससे सब, इससे छोटा जो सबसे महत्तम पूर्णांक होगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर लेस देन और या फिर equal to x, equal to x. ये इक्वल टू वाला बात, ये वाली बात तब आएगी जब ये खुद पूर्णांक होगा। ठीक है, अगर ये खुद पूर्णांक है तो सबसे महत्वपूर्ण पूर्णांक जो होगा वो ये खुद होगा। ठीक है, एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, एग्जाम्पल से आपको ये और अच्छे से समझा देगा।
ठीक है, एक एग्जांपल हम लेते हैं। सपोज यहाँ पे कोई रियल नंबर है, कोई भी रियल नंबर लेते हैं, 3.9 ले रहा हूँ मैं, ठीक है, 3.9, एक्स की जगह पे 3.9 है, तो 3.9 से छोटे इंटीजर, ठीक है, 3.9 से छोटे पूर्णांक क्या है, 3 है, 2 है, 1 है, 0 है, माइनस वन है, माइनस टू है, माइनस थ्री है ना। तो उनमें सबसे बड़ा कौन है, ग्रेटेस्ट, इससे छोटे जो इंटीजर्स हैं 3 2 1 0 माइनस वन माइनस टू माइनस थ्री, उनमें सबसे ग्रेटेस्ट कौन है, 3 है ना, तो इसका आंसर होगा 3। तो अब आई वाली बात सुनिए, greatest integer less than x, इससे छोटे जो इंटीजर्स हैं उनमें सबसे जो सबसे बड़ा जो होगा, ठीक है, सबसे महत्तम जो होगा, ठीक है, तो यही महत्तम पूर्णांक फलन है। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, अब यहाँ पे लेता हूँ 3.7, ठीक है, तो 3.7 इससे छोटे जो इंटीजर्स है 3 2 1 0, उनमें सबसे बड़ा कौन है, 3। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, 3.01, ठीक है, 3.01 इससे छोटे जो पूर्णांक हैं, इससे छोटे जो इंटीजर्स हैं 3 2 1 0 माइनस वन माइनस टू, तो उनमें सबसे बड़ा कौन है, 3 है ना, ठीक है। और एक और एग्जाम्पल लेते हैं, 3 3, ठीक है। अब ये वाली बात आएगी और इक्वल टू एक्स, ठीक है, तो 3 के इक्वल या 3 से छोटे इंटीजर्स, तो 3 के इक्वल या 3 से छोटे इंटीजर है 3 2 1 0 माइनस वन माइनस टू, और में सबसे बड़ा ग्रेटेस्ट 3 है, इक्वल टू 3, ठीक है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जल्दी जल्दी कर लेते हैं। <clears throat> 2.9 इक्वल टू 2 होगा, ठीक है, जैसे यहाँ पे इस एग्जाम्पल में बताया था, इससे छोटे जो इंटीजर्स हैं, इससे छोटे जो पूर्णांक हैं 2 1 0 माइनस एक माइनस दो माइनस तीन, उनमें सबसे बड़ा कौन है, 2 है, है ना। 2.8, इसका भी आंसर, इसकी भी वैल्यू क्या होगी, 2, क्योंकि इससे छोटे जो इंटीजर्स हैं उनमें सबसे बड़ा कौन है, 2। 2.6, 2.4, कुछ भी लिख दो, 2.1, ठीक है, और 2, इन सब का आंसर 2 ही होगा, ठीक है। तो ये है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा, नहीं समझ आया तो पूछ लीजिएगा। अब इसका ग्राफ देखते हैं, इसका ग्राफ कैसे बनता है, और वही इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है जो हम क्वेश्चन नंबर 19 में डिस्कस करने जा रहे हैं।
तो चलिए अब देखते हैं कि कैसे इसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। अच्छा, आपको मैं एक बार बताना भूल गया था, इसको स्टेप फंक्शन या फ्लोर फंक्शन भी कहते हैं, ठीक है। तो चलो इसका ग्राफ ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे मैं ग्राफ ड्रॉ करूँगा एक्स की पॉजिटिव वैल्यू के लिए, मीन्स पॉजिटिव रियल नंबर के लिए, ठीक है। तो जीरो से शुरू करते हैं। जब यहाँ पे हम जीरो लिखेंगे तो ज़ीरो के लिए वैल्यू ज़ीरो होगी, है ना। तो यहाँ पे एक्स इक्वल टू ज़ीरो के लिए वाई ज़ीरो आएगा, ठीक है। यहाँ से शुरू करेंगे। आ, फिर यहाँ से ज़ीरो से लेके वन तक, वन से ठीक पहले, ठीक है, ज़ीरो से लेके वन से ठीक पहले का मतलब है ज़ीरो से लेके ज़ीरो पॉइंट वन, ज़ीरो पॉइंट इस तरीके से यहाँ पे आएगा zero point nine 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 इस तरीके से आएगा ना यहाँ पे, एक से ठीक पहले, ठीक है। तो ज़ीरो से लेके zero point nine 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 तक वाई की वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो। अभी आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की डेफिनेशन में बताया था, ज़ीरो फिर zero point one, zero point two, zero point three, zero point four या फिर आगे इसी तरीके से zero point nine nine nine, इसके लिए इसकी वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो, ठीक है। तो इसका ग्राफ ऐसे चलेगा यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ऐसे। आ, फिर जैसे यहाँ पे x की वैल्यू वन लेंगे तो y इक्वल टू क्या आएगा, वन, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वन पे ऐसे सर्कल बना दिया, ठीक है। तो यहाँ से तो ग्राफ कॉन्टिन्यूस चला, ठीक है, और यहाँ पे ब्रेक आ गया। अब मुझे पेन उठाने की जरूरत पड़ रही है, तो इट मीन्स डिसकॉन्टिन्यूस हो गया है। कहाँ पर, वन पे। X इक्वल टू वन, जब यहाँ पे वन रखेंगे तो y की वैल्यू वन आएगी, ठीक है। तो अब यहाँ से शुरू होगा x इक्वल टू वन। अब यहाँ से लेके वन से लेके टू से ठीक पहले मीन्स one point nine nine nine, जब यहाँ पे वन रखेंगे तब भी वैल्यू वन आएगी, वन पॉइंट वन रखेंगे तब भी वन आएगी, वन पॉइंट टू रखेंगे तब भी वन आएगी, वन पॉइंट नाइन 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 रखेंगे तब भी वन आएगी। तो यहाँ से लेके टू से ठीक पहले तक इस y की वैल्यू क्या होगी, वन होगी, और ये स्ट्रेट लाइन आएगा पैरेलल टू एक्स एक्सिस। और जैसे हम टू पे पहुँचेंगे, मीन्स जब x की जगह पे टू रखेंगे तो y इक्वल टू टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस तरीके से यहाँ पे सर्कल से शो कर रहा हूँ, ठीक है। मीन्स टू पे ब्रेक आ गया, ठीक है। अब टू से लेके यहाँ से टू और थ्री के बीच के रियल नंबर्स के लिए y की वैल्यू क्या होगी, टू। कैसे, अगर यहाँ पे टू पॉइंट जीरो वन रख रहे हैं तब भी टू, टू पॉइंट वन रखेंगे तब भी two, two point two two, two point three two, इसी तरीके से two point nine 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 तक भी टू। तो टू और थ्री के बीच के रियल नंबर्स के लिए y की वैल्यू टू आएगी, ठीक है। तो यहाँ से टू से स्टार्ट करते हैं। X इक्वल टू टू के लिए y की वैल्यू टू है और यहाँ तक two point nine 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 तक, ठीक है। फिर जैसे हम थ्री पे पहुँचेंगे, थ्री पे y की वैल्यू थ्री हो जाएगी और थ्री पे यहाँ पे फंक्शन ब्रेक हो जाएगा। इसी तरीके से थ्री, थ्री और फोर के बीच के रियल नंबर्स के लिए y की वैल्यू थ्री होगी, थ्री और फोर के बीच में इस तरीके से। तो इसी तरीके से ग्राफ चलता रहेगा, ठीक है। तो साफ यहाँ पे इसका ग्राफ दिखाई दे रहा है, कैसा ग्राफ है ये, डिसकॉन्टिन्यूस ग्राफ है, ठीक है। और डिसकॉन्टिन्यूस कहाँ पे हुआ, पहले ये एक पे ब्रेक हुआ, फिर टू पे, फिर थ्री पे, फिर फोर पे, इसी तरीके से आगे फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है। इसका मतलब है कि जो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होते हैं वो डिसकॉन्टिन्यूस होते हैं, असतत होते हैं। कहाँ पर, इंटीजर्स पे, पूर्णांकों पर, एक पे, दो पे, तीन पे, चार पे, इन्हीं पे तो डिसकॉन्टिन्यूस हुआ, ठीक है। तो ये बात याद रखना कि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस होते हैं, असतत होते हैं इंटीजर्स पे, पूर्णांकों पर, ठीक है। तो अब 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 डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 को। Question number 19, show that the function defined by g of x is equal to x minus greatest greatest integer of x is discontinuous at all integral points. And here ये अभी हमने डिस्कस किया था कि ये क्या है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता है। ग्रेटेस्ट इंटीजर में क्या होता है, ये less than greatest integer less than और इक्वल टू एक्स, जो अभी हमने डिस्कस किया था, ठीक है। हिंदी में क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। दर्शाइए कि जी ऑफ एक्स बराबर x minus greatest integer function of x, महत्तम पूर्णांक फलन x का, ठीक है, द्वारा परिभाषित फलन समस्त पूर्णांक बिंदुओं पर असंतत है। तो अभी हमने ग्रेटेस्ट ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का ग्राफ देखा था, तो हमने देखा था ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का जो ग्राफ होता है वो डिसकॉन्टिन्यूस कॉन्टिन्यूस होता है, कहाँ पर, इंटीजर्स पर, पूर्णांक पर, ठीक है। तो वही बात हमें यहाँ पे प्रूफ करनी है कि जो हमें फंक्शन गिवन है वो डिसकॉन्टिन्यूस है इंटीग्रल पॉइंट मीन्स इंटीजर्स पर, पूर्णांकों पर, ठीक है। तो इसे प्रूफ करने के लिए सपोज कर लेते हैं एक इंटीजर ए, ठीक है, let a belongs to capital Z, और कैपिटल कैपिटल जेड रिप्रेजेंट करता है सेट ऑफ इंटीजर्स को। तो सपोज ए क्या है, एक इंटीजर है, ए एक पूर्णांक है, ठीक है। तो अब हमें इस पे जो फंक्शन हमें गिवन है उसकी Continuity चेक करनी है, डिसकॉन्टिन्यूस प्रूफ करना है। तो उसके लिए सबसे पहले हमें निकालना होगा left hand side limit, left hand side limit, और ये हम कहाँ पे कर रहे हैं, at x equal to a, और ए हमने इंटीजर सपोज किया है। Left hand side limit, limit x tends to a negative f of x is equal to limit x tends to a negative f of x, x minus, और ये ग्रेटेस्ट ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का सिंबल होता है, ठीक है, इज इक्वल टू एक्स की जगह पे यहाँ पे ये क्या है, x tends to a negative, a negative मतलब ए से थोड़ा कम, सपोज एच कम है तो यहाँ पे एक्स की जगह पे लिख देंगे a minus h, a minus h, x की जगह पे, ठीक है, माइनस एक्स की जगह पे ए माइनस एच, ठीक है, और लिमिट ए से थोड़ा कम, और जो हमने एच, एच जो हमने लिया है ये बहुत छोटी वैल्यू होती है, नियरेस्ट टू ज़ीरो होती है, वेरी क्लोज टू ज़ीरो होती है, तो इसलिए यहाँ पे क्या होगा, limit h tends to zero, ठीक है। तो अभी यहाँ पे एच की वैल्यू को सब्सिट्यूट नहीं करना है, अभी यहाँ पे एच की वैल्यू नहीं रखनी है, ठीक है। अब जरा यहाँ पे ध्यान से समझना, limit h tends to zero a minus h, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का सिंबल है और यहाँ पे ए माइनस एच है, और ए क्या है, इंटीजर है। चलो ध्यान से समझना, ए इंटीजर है तो सब ए को, ए को इंटीजर सपोज कर लो, ए सपोज कर लेते हैं थ्री, ठीक है। तो थ्री माइनस एच, और एच मैंने बताया कि बहुत छोटी वैल्यू होती है, तो थ्री माइनस एच हो सकता है two point nine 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 nine, ठीक है। तो टू पॉइंट नाइन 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 के लिए ग्रेटेस्ट, ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू क्या होगी, टू, ठीक है। अभी ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की डेफिनेशन में हमने देखा था टू पॉइंट नाइन नाइन के लिए टू होगा, ठीक है। तो जब ए की वैल्यू थ्री आई तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन आ रहा है इसके लिए टू, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, सपोज ए कोई इंटीजर है, कोई पूर्णांक है, फोर लेते हैं, ठीक है, फोर, तो फोर माइनस एच, फोर से थोड़ा सा कम, थ्री पॉइंट नाइन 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 है ना। फोर माइनस एच जो होगा फोर से थोड़ा सा कम क्या होगा, three point nine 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 nine, और उसके लिए ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, थ्री। तो जब ए की वैल्यू थ्री ली है तो इसकी वैल्यू टू आ रही है, और जब हमने इसकी वैल्यू फोर ली है तो इसकी वैल्यू थ्री आ रही है। तो इसी तरीके से हम जब यहाँ पे फाइव लेंगे तो ये फोर आएगा, इट मीन्स एक कम आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी जगह पे आ जाएगा ए माइनस वन, ठीक है। ये वाली बात आ गई समझे। अब यहाँ पे एच की वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, ए माइनस जीरो, ये ब्रैकेट हटा दो, minus a minus S plus one, a से ए कैंसिल हुआ, इक्वल टू आ गया वन, ठीक है। ये आ गए लेफ्ट हैंड साइड लिमिट। अब निकालते हैं right hand side limit. Right hand side limit is equal to limit x tends to a positive f of x is equal to limit x tends to a positive f of x है x minus greatest integer function of x equal to limit, जल्दी जल्दी करते हैं, लिमिट हो जाएगी यहाँ पे h tends to zero, x की जगह पे आ जाएगा a प्लस एच माइनस, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का सिंबल है, x की जगह पे क्या लिखना है, a प्लस एच, ठीक है। अभी h की वैल्यू सब्सटीट्यूट नहीं करनी है, अभी हमें यहाँ पे देखना है कि इसके लिए ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की वैल्यू क्या होगी।
ठीक है, ठीक उसी तरीके से जैसे हमने ऊपर एग्जाम्पल लिया था, ए कोई इंटीजर सपोज कर लो, कोई पूर्णांक सपोज कर लो, दो कर लेते हैं, ठीक है, दो, और दो प्लस एच का मतलब होगा दो से थोड़ा सा ज़्यादा, suppose two point zero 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 one, ठीक है, तो जहाँ पे two point zero zero one होगा तो उसकी वैल्यू क्या आएगी, टू, ठीक है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, अगर हम यहाँ पे कोई पूर्णांक, कोई इंटीजर थ्री ले लें तो थ्री प्लस एच का मतलब होगा three point zero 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 something, three point zero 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 one suppose, ठीक है, तो उसके लिए वैल्यू क्या आएगी, थ्री। एक और ले लेते हैं एग्जाम्पल, अगर हम ए की वैल्यू फोर लें तो four plus H, four plus H होगा four point zero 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 something, और उसके लिए इसकी वैल्यू क्या आएगी, फोर आएगी, ठीक है। अब देखो जब हमने ए की वैल्यू टू ली तो इसकी वैल्यू टू आई, जब ए की वैल्यू थ्री ली तो इसकी वैल्यू थ्री आई, जब ए की वैल्यू फोर ली तो इसके लिए भी ग्रेटेस्ट ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन की वैल्यू फोर आई, है ना। तो मीन्स ए के इक्वल आ रहा है, अगर हम ए टू ले रहे हैं तो ये भी टू आ रहा है, ये थ्री ले रहे हैं तो ये भी थ्री आ रहा है, ये फोर ले रहे हैं तो ये भी फोर आ रहा है, तो ये इक्वल टू क्या होगा, ए होगा, तो यहाँ पे इसकी जगह पे ए आ जाएगा, ठीक है। तो तुम्हें इस बात का ध्यान रखना है कि लेफ्ट हैंड साइड लिमिट में ये ए माइनस वन हो जाएगा और राइट हैंड साइड लिमिट में ये ए के इक्वल होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये हो जाएगा limit h tends to zero a plus h और ये इस होगा ए, ठीक है। अब यहाँ पे हम ए से ए कैंसिल हो जाएगा, एच की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे तो ये आएगा जीरो, तो left hand side limit one, right hand side limit zero, equal नहीं है तो इट मीन्स फंक्शन क्या होगा, डिसकंटिन्यूस होगा, कहाँ पर, ए पे, और ये हमने क्या सपोज किया, इंटीजर। तो इसी तरीके से सभी पूर्णांकों पर, सभी इंटीजर्स पर फंक्शन डिसकंटिन्यूस होगा, ठीक है, हो गया प्रूफ। बस आपको लास्ट में ये इस तरीके से स्टेटमेंट लिख देनी है, ठीक है। Left hand side limit at a is not equal to right hand side limit at a, hence function is discontinuous at at a, और ए हमने इंटीजर सपोज किया तो मीन्स ऑल इंटीग्रल पॉइंट्स, सभी इंटीजर्स पे सभी पूर्णांकों पर फलन असतत है, ठीक है। अब देखते हैं question number seventeen, find the relationship between, ये बिटवीन लिखा है, ठीक है, a and b, so that the function f defined by, तो यहाँ पे फंक्शन दो तरीके से डिफाइंड है, f of x is equal to a x plus one if x less than equal to three and f of x is equal to b x plus three if x greater than three is continuous at x equal to three, ठीक है। हिंदी में ए और बी के उन मानों को ज्ञात कीजिए जिनके लिए दिया गया दिया गया फलन एफ ऑफ एक्स द्वारा परिभाषित फलन x बराबर तीन पर संतत है, ठीक है। अच्छा देखो थोड़ा सा डिफरेंस है इंग्लिश के क्वेश्चन में और हिंदी के क्वेश्चन में। इंग्लिश के क्वेश्चन में है find the relationship between A and B, A और बी के बीच में रिलेशनशिप बनाना है, ठीक है। और इसके लिए हमें कंडीशन गिवन है Function f of x is continuous at x equal to three और हिंदी में लिखा है ए और बी के उन मानों को ज्ञात कीजिए। तो हिंदी में है कि ए और बी का मान ज्ञात करना है, इनकी वैल्यू निकालनी है, जबकि इंग्लिश वाले क्वेश्चन में ए और बी के बीच में रिलेशनशिप बनाना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सही है और वहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन कंफ्यूजिंग है क्योंकि वहाँ पे हमें ऐसा लग रहा है जैसे हमें ए और बी की वैल्यू निकालनी है। तो हम ए और बी की वैल्यू ऐसे ही निकाल नहीं सकते इसमें, इसलिए नहीं निकाल सकते क्योंकि ए और बी दो वेरिएबल हैं और दो वेरिएबल के लिए दो इक्वेशन होनी चाहिए और यहाँ से हमारे पास एक ही इक्वेशन बन पाएगी, दो इक्वेशन नहीं बन पाएगी। तो ये क्वेश्चन ज़्यादा क्लियर है। हमें यहाँ पे क्या करना होगा, ए और बी के बीच में रिलेशनशिप बनाना होगा, ठीक है। और उसके लिए हमें कंडीशन गिवन है, फंक्शन कॉन्टिन्यूस है x इक्वल टू थ्री पे, ये हमें गिवन है। तो थ्री पे क्या होगा, left hand side limit, right hand side limit और थ्री पे फंक्शन की वैल्यू तीनों इक्वल होंगे, ठीक है। तो उससे हमें ए और बी के बीच का रिलेशनशिप बन जाएगा, ठीक है। तो उसमें सबसे पहले x इक्वल टू थ्री पे लेफ्ट हैंड साइड लिमिट निकाल लेंगे, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड लिमिट के लिए लिमिट इस तरीके से लिखते हैं, limit x tends to three negative f of x. Three negative का मतलब होता है थ्री से कम, ठीक है, थ्री माइनस एच, और एच बहुत छोटी वैल्यू होती है, तो थ्री से कम मीन्स लेस देन थ्री, और लेस देन थ्री के लिए f of x equal to का ए एक्स प्लस वन, ठीक है। एक्स की जगह पे थ्री माइनस एच, एच बहुत छोटी वैल्यू होती है, nearest to zero, close to zero, तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है limit h tend to zero, ठीक है, प्लस वन, एच की जगह पे जीरो सब्सिट्यूट कर देंगे तो यहाँ पे आएगा थ्री ए प्लस वन, ठीक है। अब right hand side limit three पे limit x tends to three positive, three positive का मतलब है थ्री से थोड़ा सा ज़्यादा, तो जब एक्स की वैल्यू थ्री से बड़ी है then f of x equal to b x plus three, ठीक है, एफ ऑफ एक्स की जगह पे बी एक्स प्लस थ्री आ जाएगा, एक्स की जगह पे लिख देंगे थ्री प्लस एच और limit h tends to zero, h की जगह पे जीरो सब्सिट्यूट कर लेंगे तो ये जाएगा थ्री बी प्लस थ्री, ठीक है। अब थ्री पे फंक्शन की value f of three, x की जगह पे थ्री रखेंगे तो यहाँ पे देखो when x equal to three, ये इक्वल है, ठीक है, when when x equal to three f of x equal to a x plus one है, तो यहाँ पे जब थ्री रखेंगे तो ये हो जाएगा ए इंटू थ्री, एक्स की जगह पे थ्री आ जाएगा थ्री ए प्लस वन, ठीक है। तो एफ ऑफ थ्री की वैल्यू आ गई है थ्री ए प्लस वन, और क्योंकि हमें गिवन है फंक्शन कॉन्टिन्यूस है, सतत है एक्स इक्वल टू थ्री पे, तो इसलिए थ्री पे left hand side limit, right hand side limit और थ्री पे फंक्शन की वैल्यू इक्वल होगी, ठीक है। Left hand side limit three a plus one, right hand side limit three b plus three और थ्री पे फंक्शन की वैल्यू थ्री ए प्लस वन, ठीक है। तो इन दो को लें या फिर इन दो को लें, इक्वेशन सेम बन रही है, है ना। तो वैसे ये बन गया, ए और बी के बीच में रिलेशन बन गया, लेकिन थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ठीक है। ये हो जाएगा three a plus one is equal to three b plus three, ठीक है।
इसको वहाँ लेके जाओ, थ्री ए वन को उस साइड लेके जा रहा हूँ, ठीक है, थ्री बी वन को उस साइड लेके जाएंगे तो माइनस होगा three minus one, three minus one two, three B plus two, ठीक है। Then a is equal to three B plus two upon three. तो ये हमारे पास ए और बी के बीच में रिलेशन बन गया, ठीक है। हमें यही रिलेशन ए और बी के बीच में बताना था, ठीक है। Next question number 18, for what value of lambda is the function defined by f of x is equal to, यहाँ पे फंक्शन दो तरीके से डिफाइंड है, f of x is equal to lambda into x square minus two x if x less than equal to zero and f of x is equal to four x plus one if x greater than zero continuous at x equal to zero, ठीक है। हिंदी में बोलता हूँ, लैम्डा के किस मान के लिए, अ, ये यहाँ पे फलन दिया हुआ है, इसके द्वारा जो परिभाषित फलन है x बराबर जीरो पर संतत होगा, ठीक है। और एक और क्वेश्चन इसमें, what about continuity at x equal to one, x बराबर एक पे भी हमें इसकी सांतत्य की जांच करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमें लैम्डा की वैल्यू निकालनी है कि किस वैल्यू के लिए जीरो पे ये कॉन्टिन्यूस हो सकता है। तो जीरो पे यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड लिमिट निकालेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लिमिट के लिए लिखते हैं जीरो नेगेटिव, जीरो नेगेटिव का मतलब जीरो से, जीरो से थोड़ा कम, और लेस देन जीरो का मतलब है f of x equal to lambda into x square minus two x. तो यहाँ पे एफ ऑफ एक्स की जगह आ जाएगा lambda into x square minus two x, ठीक है। एक्स की जगह पे लिख देंगे जीरो माइनस एच और लिमिट हो जाएगी एच टेंड्स टू जीरो, जिसका मैं रीज़न तो मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ। सीधा यहाँ वैल्यू सब्सिट्यूट करो तो ये आएगा जीरो, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड लिमिट आ गई है जीरो। अब राइट हैंड साइड लिमिट जीरो पे limit x tends to zero positive, zero positive का मतलब है जीरो से थोड़ा ज़्यादा, ठीक है, जीरो प्लस एच होता है, एच बहुत छोटी वैल्यू होती है, इसको कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं। अ, तो जीरो प्लस का मतलब जीरो से थोड़ा ज़्यादा और it means greater than zero, और ग्रेटर देन जीरो के लिए f of x equal to है फोर एक्स प्लस वन, तो यहाँ पे एफ ऑफ एक्स की जगह पर आ जाएगा फोर एक्स प्लस वन, ठीक है। फिर यहाँ पे एक्स की जगह पे जीरो प्लस एच और लिमिट हो जाएगी h tends to zero, h की जगह पे जीरो सब्सिट्यूट करो तो four into zero zero plus one, ठीक है, ये आ गई राइट हैंड साइड लिमिट वन। तो इट मीन्स, uh, जीरो पे लेफ्ट हैंड साइड लिमिट और right hand side limit equal नहीं है, तो जीरो पे फंक्शन क्या होगा, डिसकंटिन्यूस होगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू निकालनी थी, तो लैम्डा की वैल्यू तो आ ही नहीं पाएगी क्योंकि यहाँ पे तो ये पहले ही जीरो हो जा रहा है। लैम्डा की वैल्यू यहाँ पे कुछ भी हो, लैम्डा की वैल्यू यहाँ पे कोई भी रियल नंबर लो, क्योंकि ये पूरा ज़ीरो हो रहा है तो इसलिए लैम्डा की वैल्यू को कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। लैम्डा की वैल्यू चाहे यहाँ पे कोई भी आप रियल नंबर लेके देखना, ये ज़ीरो ही आएगा। ठीक है, ये वाली बात आ रही है समझे। इट मीन्स यहाँ पे हम लैम्डा की अगर कोई भी वैल्यू लेते हैं, कोई भी रियल नंबर लेते हैं, लेफ्ट हैंड साइड लिमिट में ज़ीरो ही आना है और राइट हैंड साइड लिमिट क्योंकि वन आ रही है तो ये इक्वल नहीं होगा, फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस ही रहेगा ज़ीरो पर, चाहे लैम्डा की वैल्यू कुछ भी हो। ठीक है, तो इसलिए हम कह देंगे hence for any value of lambda, ठीक है, कोई भी रियल नंबर यहाँ पर ले लेंगे लैम्डा की, f of x is discontinuous, discontinuous at x equal to zero. ठीक है, इसमें एक क्वेश्चन और है, what about continuity x equal to one. ठीक है, तो x equal to one means, uh, greater than zero और उसके लिए फंक्शन डिफाइन है f of x is equal to four x plus one. और एक कैसा फंक्शन है, पहले भी बताया मैंने तुम्हें कई बार, पॉलिनोमियल फंक्शन, बहुपदीय फलन। और जो पॉलिनोमियल फंक्शन होता है वो सभी रियल नंबर पे कॉन्टिन्यूस होता है। ठीक है, बहुपदीय फलन सभी वास्तविक संख्याओं पर सतत होते हैं, इसलिए ये जो फंक्शन होगा कॉन्टिन्यूस होगा at x equal to one. एक मेथड तो ये हो गया, ठीक है, और दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, पूरा step by step left hand side limit निकाल के वन पे और राइट हैंड साइड लिमिट निकाल के वन पे। ठीक है, चाहे लेफ्ट हैंड साइड लिमिट निकालो या राइट हैंड साइड लिमिट निकालो, एफ ऑफ एक्स उसके लिए यही रहेगा, फोर एक्स प्लस वन ही रहेगा, क्योंकि वन जो है वो जीरो से बड़ा है और जीरो से बड़े के लिए फंक्शन डिफाइंड है f of x is equal to four x plus one. ठीक है, तो उस तरीके से भी कर सकते हो। ठीक है, तो उसे खुद कर लीजिएगा। आज के लिए तक काफ़ी है, अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप पूछ लीजिएगा। ठीक है, बाकी क्वेश्चन कल करेंगे।